नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल pkgurujee में। आज के अपने इस वीडियो में हम एक मैथ का प्रश्न डिस्कस करेंगे। तो हम यहाँ जिस प्रश्न की बात करेंगे उसको पहले देख लेते हैं। तो प्रश्न हमारा क्या है? प्रश्न है कि एक आयताकार मैदान की एक भुजा 5 मीटर तथा इसके विकर्ण की लंबाई 13 मीटर है, तो मैदान का क्षेत्रफल कितना है? ठीक है, उसने कहा एक मैदान है और कैसा है? आयताकार है। आयताकार है तो हम इसको आयत का आकार का बना लेते हैं। ठीक है, उसने कहा कि एक मैदान है, आयताकार है, जिसकी एक भुजा दी है उसने हमें 5 मीटर और इसके विकर्ण की लंबाई दी है 13 मीटर। ठीक है, अब हमसे पूछा दिया है कि मैदान का क्षेत्रफल कितना है। अब मैदान का क्षेत्रफल यानी आयत का क्षेत्रफल, और आयत का क्षेत्रफल कैसे निकलता है? लंबाई गुणा चौड़ाई करके। यानी एक भुजा तो है हमारे पास 5 मीटर, हमें दूसरी भुजा निकालनी है। ठीक है, तो यहाँ हम इसको मान लेते हैं कि चौड़ाई हमारी दी गई है 5 मीटर और विकर्ण हमारा दिया गया है 13 मीटर। ठीक, हमने यहाँ मान लिया कि जो लंब ए है 5 मीटर, ये हमारी चौड़ाई है, विकर्ण है 13 मीटर। यह भुजा हमें निकालनी है, इसको हमने L मान लिया है। अब यहाँ पर आप देखिए तो यह क्या बन गया? एक त्रिभुज बन गया। और कौन सा त्रिभुज बनता है यहाँ? यहाँ पर हम एक सूत्र जो लगाते हैं इसमें, वह लगता है विकर्ण का स्क्वायर इक्वल लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। ठीक है, तो यह वाला जब सूत्र लगाएंगे तो विकर्ण है इसमें 13, तो 13 का स्क्वायर, लंब है इसमें 5, तो 5 का स्क्वायर, और आधार को हमने L माना है तो L का स्क्वायर। 13 का स्क्वायर करते हैं तो 169 आता है, 5 का स्क्वायर करेंगे तो 25 आएगा, और L का स्क्वायर यहाँ है, 25 को इस साइड भेज देंगे तो L square बराबर 169 माइनस 25, L square बराबर 144 हो जाएगा। तो L बराबर क्या निकल के आएगा? 12 मीटर। तो यह हमारी लंबाई निकल आई और ये चौड़ाई हमारे पास पहले से थी। अब हम निकाल देंगे मैदान का क्षेत्रफल। मैदान का क्षेत्रफल, अब मैदान है आयताकार तो वही लग जाएगा आयत का क्षेत्रफल, लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई निकल के आई 12 और चौड़ाई कितनी है 5, 12 पंचे 60 वर्ग मीटर। ठीक है, तो मैदान का क्षेत्रफल कितना निकल के आ गया? 60 वर्ग मीटर। ठीक है, तो ऐसे प्रश्नों में जब हमें विकर्ण दिया जाए और एक भुजा दी जाए तो हम इस वाले सूत्र से विकर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर से हम अपनी दूसरी भुजा निकाल सकते हैं। जब दोनों भुजाएं हमारे पास आ जाए तो दोनों भुजाओं का गुणा कर देंगे तो वह आयत का क्षेत्रफल निकल आता है। तो हमारा इस प्रश्न में निकल के आ गया 60 वर्ग मीटर। ठीक है, तो ऐसे ही नॉलेज बढ़ाने वाले वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए आपके अपने चैनल pkgurujee के साथ। नमस्कार।